जी दोस्तों क्या हाल है क्या हाल है I hope you are all doing really really well दोस्तों अभी भी बहुत सारे बच्चों ने अभी तक में 23 का प्लान फिगर आउट नहीं किया है मेरे को पता है आपके मन में बहुत सारे सवाल है सर सिंगल ग्रूप दे बोद ग्रूप दे क्या करे कैसे करे क्या क्या प्लान करे सब कुछ आता भी है कुछ भी नहीं आता है दोरों सच है पता नहीं है कैसे हो रहा है क्या करें यह वीडियो में आप लोगों को बहुत डीटेल में बताने वाला हूं मुझे पता है थोड़ा सा लंबा वीडियो है पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप जितने टाइम का यह वीडियो है 1.5x2x पर देखिए पर आप लोग जरूर कुछ ना कुछ सीखेंगे जो आपको अल्रेडी नहीं पता था यह वीडियो हर वो बच्चे के लिए जो एक ग्रूप दे रहा है या बोद ग्रूप दे रहा है या सेकंड ग्रूप दे रहा है मैं आप लोगों को एक ग्रूप का बनार बना के बताऊंगा और इवेंट्वली उसी के format में आप एक ग् मेहने में में मेहने में शुरू होगा date annonce हो चुके है already है एपको सारा छीज एकदम जगे पे बैठ जाएगा आप अगर बोध ग्रूप दे रहे हैं तो आपको art subjects का एक पढ़ाई करना पड़ेगा first revision करना पड़ेगा or second revision करना पड़ेगा मैंने क्या बोला ? एक होता है classes उसके बाहना आपकी first पढ़ाई उसके बाद first revision और उसके बाद second revision इतना आपको पढ़ना होता है sir मैं तु सुतरा बाद 4 revision कर लेता हूँ करके दिखाऊ अगर आप बोत group कर रहे हो तो दो revision से जादा plan करना unrealistic हो जाएगा तू के जगा 2.5 revision plan कर सकते हो 2.5 मतलब क्या सर 0.5 मतलब आपने कोई subject के important chapters को revision में ले लिया तो आप law पढ़ रहे हो तो law में आपने बोला यार में न डिरेक्टर IPC और एक दो chapter और important है उसको revise कर लेता हूँ उससे जादा मैं पूरा law बेटके revise नहीं कर सकता जितना मैं ने बोला उसको एक दिन में कर लेता हूँ तो इसको बोलते हैं 2.5 revision तो सुनिया आप पूरा planner में 23 से exam है बोद ग्रूप वालोग ले बता रहा हूँ जो single group वाले आप इसी को 1.5 times कर देना अब एक बात समझो सर exam में आपको हर subject 1.5 day में revise करना है कितना बोला मैंने 1.5 day में तो कोई subject अगर आपको 1.5 day में revise करना है तो exam के पहले उसको 3 दिन में करोगे अभी exam में 1.5 दिन में कर पाओगे न अगर आप exam के पहले कोई subject को revision करने के लिए 5 दिन लगा रहे हो आप बोले quality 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 तो 5 दिन का देर दिन में कैसे लाओगे आपको क्या करना है आप लोगों को ध्यान देना है कि आप revision देर दिन में कर रहे हो तो में का exam है आपका में के पहले मैंने 26th April डाला है अपसर चार दिन के जगा पांस दिन लगेगा तो tension मतलो आपका paper वैसे भी second में से शुरू हो रहे है if I am not wrong तो sir second में से शुरू हो रहे है वैसे भी आपके पांस पांस दिन है मैंने safer side में चार दिन लिखा आप देखोगे अब आप आप न reverse order में revision करोगे reverse order में revision मतलब क्या FR, SFM, law, audit इस तरीके सा audit law तो sir यहाँ पे आपका FR हो गया FR के पहले देखो मैंने 3 दिन दिये SFM को 3 दिन में हो जाते audit कले मैंने 4 दिन दिया audit कले 4 दिन क्यों दिया है क्योंकि इस बार के attempt में audit को आपको 3 दिन में पढ़ने को तो आप 4 दिन में एकड़ा quality revision करो audit का तो आप आराम से 3 दिन में फिर से revise हर सकते हो उसके बाद law के लिए मैंने 3 दिन दिया है क्योंकि law के वापस आपके बस 1.5 दिन का समय होगा exam के पहले यह 3.5 दिन कैसे manage करने हैं मैं आपको यह चैनल पर आ करके बताता रहूंगा but otherwise यह आपका strategy होना चाहिए उसके बाद सक मैंने वापस और continue किया costing लिए मैंने 3 दिन दिया है economic law के लिए economic law के लिए मैंने 4 दिन दिये है आपको मैं एक बार बता दूँ यह 4 दिन जो है आप आप आज जान में हो शाहिद वीडियो देख रहोगे फैम में आपने अभी जब भी economic law की classes की उसके साथ economic law की खतम किया आपकी बात वाँ खतम हो जाती है आप उसके बाद नहीं उठाओगे आप सीधा उठाओगे यहाँ पर क्यों कि economic law से एक बार class एक बार पढ़ना और एक revision बूत होगे उससे ज़्यादा नहीं चाहिए आप अगर एक बार class भी कर ले और उस समय हमकाज का पढ़ ले और यह चार दन में economic law कर लेंगे तो भी हो जाएगा तो यहाँ पर मैंने economic law चार दन दिया है उसके पहले आपको नहीं लगेगा direct tax के लिए 4 दन दिया है क्योंकि syllabus बहुत बढ़ा है और indirect tax के लिए 3 दन दिया है इतने में करना पढ़ेगा यह आपका पूरा strategy हो जाएगा पूरा revision का और आप देखोगे 2nd April के बाद आप पूरे book दो सर बहुत सरे बच्चे बूचते हैं मौक टेस्ट कहां पिले केंगे इस बीच में मेरा आपसे ही suggestion रहेगा मौक टेस्ट जो है आप अपने पहले revision के बाद ही लिख लो ताकि जो भी गल्दिया आपने मौक टेस्ट में करिए वो आप इस revision में सुधार सको जैसे कि for example अगर मैंने SAPM के कोई mock test series लिखी तो मैंने practically लिखा था मेरे और जब मैंने test series लिखा न तो मेरे को समझ आया जो रटेवे formulas है जो formulas मेरे को रटना पढ़ रहे है जैसे कि black and tools model होते है सारे formulas जो मैं रट रहा हूँ वो मैं तको याद नहीं रहने exam में तो मैंको समझ आया formula को बार बार रटना पढ़ेगा अगर मेरे पास एक और revision का time होता तो मैं उसको ज़्यादा efficiently manage करता तो इस तरीके से आपको यहाँ paper ideally लिखना suggested नहीं है पर last मैंने में थोड़ा हाथ तो चलना चाहिए इसलिए आप 2 या 3 subject जिसमें आपको बहुत difficulty जा रही है उसका writing practice जो है April के मैंने में आप schedule कर सकते हो पर इस मैंने में सर सिर्फ और सिर्फ ध्यान आपका दो चीज़ों पर होगा quality और quantity पे quality और quantity पे सर कैसे आते हैं उस पे आप सर ये समझो इतना समय लगा करके आपका पूरा दो ग्रूप का revision हुआ है और ये बहुत tight schedule है सर ये कोई मजाक वाला schedule नहीं है अगर आप single group वाले हैं तो मेरे को बता है आपकी office को बहुत कम दिन चुट्टी मिलेगा तो आप भी कोशिश करिए इतने ही time frame में revision कर ले क्यों आपको भी तो exam के पहले डेड़ी दिन मिल रहे ना यार अब सर उसके पहले आते है 2nd April के पहले की बात करते है अब सर 2nd April में एपरिल में एक दिन और आपका March में 31 days यह मिला कि आपके बस 32 days बचते है और पहले के 10 दिन ले लिजे आपके बस total 42 days 18th February से अगर आप देखेंगे तो आपके बस 2nd April तो 42 days है यह 42 days में आपको क्या करना होगा सर आपको पहला revision करना होगा 2nd revision आपको कित्ते दिन के अंदर किया 28 days के अंदर पहला revision आप कित्ते दिन के अंदर कर रहे हो 42 days के अंदर उसमें देखो सर मैंने लिखा 7 subject है और 8 subject है न economic law हम नहीं करने वाले इस समय पे आप समझो दिन में एक subject आपको करने के लिए 6 दिन लगेगा तब जाके आपको 42 days मिल रहे है आप सर 6 दिन is a very good number वगर आप जैसे DT लोगे तो DT शायद आपको 7 दिन लग जाएगा IDT लोगे तो IDT शायद आपको 5 दिन में हो जाएगा law शायद आपका 4 दिन 5 दिन में हो जाएगा तो आपका कम जादा लगा रहेगा तो इस समय पे आपको 7 subject का revision करना है अरगेट आपका IDT होना चाहिए दिन में में 2 subject करूँगा 2 से जादा subject नहीं करूँगा रैसे दोस्तों मैंने हाल फिलाल में एक AIR2 रमिया श्रील जो हमारी student थी उनका interview लिया था और आपको पता है उन्होंने क्या बताया था उन्होंने बताया था वो इपनी efficiency बनाने के लिए बिन में 8 subject पढ़ते दे तो बहुत दो subject पढ़ा फिर बेट लिया 5 minutes दो subject पढ़ा फिर बेट लिया 2 subject इससे क्या होता था उनको excitement रहता था कि यार हाँ 2 गंटा पढ़ लिया चलो अगला subject 2 गंटा boring subject आया ठीक हीच लिया उसके बाद अगला subject तो एगंटा interesting चला उसी interest को लेके अगले subject में गए तो ये भी एक strategy है जो बुरी नहीं है पर दोस्तों मैंने आपको हर बार बोलाए there is no return method to success बदसा नहीं कि ये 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 कर लो पास हो जोगे तो जो जमता है ये तुमको हमेशा एक चीज बोलता हो तुमारा हर एक घंटा productively use होना चाहिए मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम अपना planning कर रहे हो planning एकदम बद्दा सा है उस चक्कर में तुम बढ़ा ही नहीं कर पा रहे हो तुमारा हर घंटा effectively utilize होना चाहिए that should be your target तो सरी ये 42 days में कोशिश करो आप क्या करोगे आप दो-दो subjects ले कर की खतम करोगे और obviously loss related में इस महने में मार्च के महने में एक marathon भी announce कर दूँगा मार्च का first week में या second week में तो marathon में हम क्या करेंगे सर्फ 5-6 दन का में पूरा schedule बना के दूँगा आपको उसी schedule के हिसाब से आप लोग पूरा पढ़ लेना और आप लोगों का doubts जो है मैं बहुत instantly ले लूँगा तो ये अपन मार्च के महने में करेंगे उसका announcement आपको इसी channel में आ जाएगा वापस इस channel को आपको subscribe कर लेना है आप सर्मात करते हैं मुद्दे की बोद ग्रूप वालों के लिए 8 February जो है वो last date है 8 February आपके लिए last date है single group वाले आप लोग सुन लो single group वाले आप लोग सुन लो आप लोगों के पास भी समय की कमी बहुत है क्योंकि आप दे रहे हो both group बैसे आपका both group में एक ICI का group आता है और दूसरा office आते है और जो office होता है वो तो date group के बराबर है तो आप लोगों के पास और भी time की कमी है तो आप लोगों को accordingly manage करना पड़ेगा पर जो single group वाले जो both group वाले है 8 February तक तुम्हारे classes करके एक बार पढ़के हो जाना चाहिए कुछ बच्चे मुलेंगे हाँ चलो answer मिलगे अब आप उपको नहीं करना है अब अब आपने को single group करना है ऐसा नहीं है ज़र देखो वोगोंने अगर किसी का attempt लगाए तो आप लोग यह समझ कि चलो कि आपको एक बार पढ़के हो गया अभी आपको revision करना शुदू होगा तो you are in a relatively good position even if you want to go for both routes अगर आपको दो-तीन सब्जेक्ट हैसा है कि मालनो classes लेनी है या मालनो कुछ और चीज़ करनी है तो आपको 18 February तक करके आप खतम कर दो तो उसके बाद आपके बस पूरा दो revision का dot to dot time बचता है तो फेबरी तक strict schedule लेकर के तो classes चल रहे हैं उसको खतम कर दो जैसे बहुत सारे बच्चों ने जिन्होंने fast track लिया है वो fast track आपको मैंने 10th year 12 February तक का उसी आप 12 February तक का मैंने आपको schedule दिया है जैसे कि आप पहली बार पढ़ रहे है 18 February और 18 February से मन बना लीजिए मैं दो revision करूँगा कुछ वच्चे ऐसे भी होगे बनेंगे अच्छा बतलब अभी 18 February से पढ़ना है क्या ठीक है नहीं दोस्तो time जितना यह आप देखोगे 42 days में मैंने आपको mock test का अलग से नहीं बताया है आप एक दिन अगर एक एक दिन mock test का include करोगी तो 7 दिन वैसे ही कम हो जाते है तो वैसे ही date 11 February आजाता है फिर RTPs आएंगे, MTPs आएंगे बहुत सारी unplanned चीज़ें होंगी इन्होंने law में इतना बड़ा amendment डाला है वो amendment आपको पढ़ना होगा तो बहुत सारी unplanned चीज़ें होंगी तो समय को हलके में नहीं लेना the last thing that you want to do right now is think that time is on your side time is not on your side it is on the opposite side you will have to win against time तो sir यह आपका आज से लेकर के है आपका जब से भी लेकर के 18 February तक आप क्या करोगे आप लोगों को classes खदम करनी है अपनी पढ़ाई करके खदम करनी है यह चीजे हो गई से बेसिक यह तो हो गया आपका प्लानर जो आपको ब्रॉडली पता ही होगा तो पता देता हूं sir कित्ते subject दिन में पढ़ने है मेरा personal suggestion यह रहता है कि पहली बार class कर रहे है और साथ में पढ़ाई कर रहे है तो आपको 2 या maximum 3 subject रखना चाहिए उससे ज़्यादा नहीं मेरा personal suggestion यह रहता है बट इट में vary from person to person जो आप first revision भी कर रहे है तो maximum 2 subject जो आप last day revision कर रहे हैं तो आप उससे में भी 2 subject रख सकते हैं पर एक subject रखना ज़्यादा sense बनता है क्यों? क्योंकि देखो यार simple सी बात है अगर तुम exam के पहले पढ़ रहो तो तुम पहले FRSFM का exam देदोगे फिर audit 3 दिन पूरा theory पढ़ोगे law 2 दिन पूरा theory पढ़ोगे पांस दिन दिमाग में theory जाना भी तो चाहिए हम क्या करते हैं? सुभा 8 गंटा theory पढ़ लिए फिर पूरा दिन practical करते हैं हमारे दिमाग को आदत नहीं होती theory लेने की generally मैं ही suggest करता हूँ कि last day, last revision पे आप क्या करो theory पूरा दिन करने की कोशिच करो जब आप audit पढ़ रहे हो, पूरा दिन theory जब आप law पढ़ रहे हो तो आपको ये भी समझ आएगा कि कौनसा chapter में इसको सुभा करना चाहिए, कौनसा chapter शाम को करना चाहिए ऐसा नहीं है कि लोगों ने ये method follow किये बिना pass नहीं हो है, आदे से जादा देता हूँ, ये कोई नहीं बोलेगा दोस्तों, लोगों के पर जितनी गलतियां आपने की है सबको सुधारने का time है अभी बस तुम्हारे पास इच्छा होनी चाहिए मैं तुमको बताता हूँ, मेरी personal story SFM क्या paper जो था, मैंने पहली classes लेदी उसके बाद मैंने solve कर लिया पूरा एक पूरा पढ़ करके एक बार खतम होने के बाद जब मैं पहली बार revision में आया जब मेरे को SFM के concepts काफी समझ आ गए थे तो मेरे को लगा यार, ये answer तो गलत लग रहे एक answer गलत लगा, मैंने ignore मारा दूसरा answer मेरे को गलत लगा दोनो answer गलत लगा, तो मैंने practice manual खुल के देखा जो उस समय पे था practice manual जब मैंने खुला तो मेरे को समझ आया answer तो match ही नहीं कर रहे और मैंने check के मेरे को समझ आया, पूरा chapter खराब है पूरा chapter के answers नहीं match कर रहे वो teacher ने नहीं पढ़ाया वो teacher अभी नहीं पढ़ाते है आपको SFM, किसी को भी ने पढ़ाते है उन्होंने पढ़ाना बंद कर दिया, आप panic मत करना पर मेरा point ये था कि उस समय पे जब मैरे को realize हुआ, exam के 3-4 मैने पहले था, मैंने पूरा का पूरा SFM का notes scrap किया, मैंने पूरा नया notes बनाया 0 से, and that is when I got 87 in SFM, कि मैंने इतनी जान लगा दी उस subject में, कि मेरे को इतनी सारी चीज़ आगे, मैंने बाहर की इतनी सारी चीज़े पढ़ी, कि मेरे को I got 87 in that subject, आपको ये समझना पढ़ेगा sticking to your mistake is even worse if you have made a mistake then rectify it if you have taken my book, तुमको और भी बोलता हूँ खुल करके, आगा मानलो तुमने मेरी किताब ले लिए मेरी किताब ले लिए, तुमको लग रहा है अरे जम नहीं रहा है यार मेरे को, ऐसा बहुत rarely होगा, लेकिन मैं ये भी, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, तुमको ऐसा नहीं लगना चाहिए, मैं बोल रहा हूँ तुमको ऐसा नहीं लगना चाहिए, मैं बोल रहा हूँ, दूसरे किताब से मेरे किताब में आजो मेरा किताब भी नहीं जम रहा है न, छोड़ो ना यार क्योंकि सर आपको पता है आपको क्या चाहिए मेरको नहीं पता है मैंने exam के सारी तीन मेरे पहले classes भी लिए मैंने exam के चार मेरे पहले ITT भी किया है और मैंने बहुत सारी चीज़े किया मेरको उस point and time में जो सही लगा वो करना बहुत ज़रूरी है ति भईया मेरको यह help करेगा कि नहीं करेगा क्योंकि अब सर आगे मेरी बात चुनो बहुत लोग पूछते हैं सर ICI module पढ़ना शुरू क्या करू क्या जैसे audit में लोगों ने पूछा में को na audit में theory में एकदम घबराट हो रही है ICI module पढ़ना शुरू क्या मैं उनको ही के तो फढ़ ले दो चाप्टर पढ़ ले अपने अब तुमको एंसर मिल जाएगा पर फिर भी अगर तुमको लगते है कोई subject लेसे फैम होगे आपको लगते है ICI module सॉल्फ करने है करो बिल्कुल भी मत सोचो करो because यार see everyone who is passing is doing something different आपको दो चीज़ा और second revision करोगे तो फरक क्या होगा पहले revision में quality पे सबसे धाधा ध्यान देना और quantity पे सबसे धाधा ध्यान देना मतलब थोड़ा जाधा time लगा लो हर चीज़ को समझ समझ करके बंद करना नहीं time के अनुसार जब आप second revision करोगे आप quality पे medium ध्यान दोगे quantity पे high ध्यान दोगे मतलब क्या आपका चार दन के अंदर पांस दन के अंदर तीन दन के अंदर revision खतम होना चाहिए उसमें थोड़ी सी quality impact हो पर आपको इस चीज़ पे बहुत ज़्यान देना पड़ेगा उसके बाद सर कितना revision करना चाहिए आइडली दो आप एक ग्रूप दे रहे हैं बोद ग्रूप दे रहे हैं फारख नहीं पड़ता दो revision से जादा अगर आप कर रहे हैं तो शायद आप quality revision नहीं कर रहे हैं quality revision करो दोस्त दम लगा के करो सारी चीज़े याद करो अराम से बैट कर गया अगर कोई आपके पस बहुत टाइम में माल लो एक ग्रूप दे रहे हो कोई page पढ़ रहे हो आपको लगए है बहुत लिखा हुआ है फाल तो एक पेज में समराइज एक चार्ट में समराइज होएगा बनाओ यह होता है quality revision इसमें भले आदा दिन एक्स्ट्रा लग जाए यह होता है quality revision रादर देन वही चीज़ घिजी पिटी तीन तीन चारजार बार आप पढ़ रहे हो उसके बाद मैं आपको हमेशे एक चीज़ बोलता हूँ यार मालनो मेरा अभी अभी ऐफार चल रहा है and audit चल रहा है उससे क्या होगा जन दिन дол पढ़ोगे उस दिन एच्छे घंटें बचेंगे ना तो आपका घंटा effectively utilize होना क्या यह बहुत important है मेरी बात चणो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी अभी तक भी अपने इछले attempt के results से revive नहीं कर पा रहे रोज मेसेज आते हैं मैं भी बहुत सारी चीज़े करने की कोशिश कर चुका हूँ पर after the point in time no one can help you if you are not willing to help yourself ठीक है और में को पता है अभी कर लो ना कित्ती सपोर्ट कर लो हम लोग आपको सिर्फ एक छोड़ी से उंगली पकड़ा सकते हैं पूरा हाथ पकड़कर रगे बाहर निकलना आपको है ठीक है हम लोग फोड़ास आपको बस क्योंकि you are in the face right what can someone else listen to your whole story and bring you out of it it is practically impossible जिस दिन आप लोग move on करने का सोचो कि उसी दिन आप move on कर पाऊगे पर मैं आप लोगों को पता देता हूँ already बहुत सारे ऐसे लोग भी है जो fail हुए उनको result negative आया पर वो समझे कि हायर मेरी गलती थी वहीना कि मैं सोचू तो उन्होंने मैंने justice नहीं किया अपने पढ़ाई के साथ और जिन्होंने justice नहीं किया वो क्या करते है फिर से पढ़ने लग जाते है तो दोस्तों मैं आपको यह suggest करूँगा कि आप please वापस से bounce back होई है पढ़ाई कीजिए एक जोप ने रे चाहे वो group 1 या group 2 हो तुम्हारे आगे आने वाले काम का season है March, April जो होता है वो काम का season है इतनी आसानी से तुम्हारा boss तुमको छोड़ेगा ने समय रोने के जगा अभी अगर free time है तो जितना भी free time है वो निकाल लीजे फिर मैं आप लोगों को यह suggest करूँगा बहुत बार यह समाल आता है यहर नौकरी है और पढ़ाई है क्या करूँ मैं आपको यह बोलूँगा कि अभी preference दो job को अपने classes को या पढ़ाई को क्यों बच्चो क्योंकि एक बार आप पढ़ाई कर लेते हो ना और C.A. बन जाते हो ना फिर सारी चीजे से sort हो जाती है पर काम के चक्कर में अगर बार बार attempt लगते रहे ना फिर वो काम वाने भी इज़त नहीं देते तो मेरी बात माल लो एक बर आहराम से पढ़ करके चाहे जो भी एक बर लड़ाई हो जाती है ना कर लो लेकिन पढ़ाई आपकी priority होनी चाहे उसके उपर कुछ भी नहीं आता अगर आपको आपका exam इस attempt में clear करना है और मेरे को जतना confusion लग रहे है new course को लेकर के आएगा नहीं आएगा ये लोग रुला देंगे आपको आप चुप चाप May 23 के साब से जोड़ सोर से पढ़ो और निकल जाओ इतना दम है ना ये May 23 में लगा कर खतम कर दो मतलब ऐसा दम लगा दो कि भाया fail हुए ना तो समझ जाना नहीं मिलेगी मेरे को पढ़ना आपको है और उसके लिए दोस्त एकदम strict schedule बनाओ stick to it, adhere to it और अपने आपको ने एक order दे दो कि अगर मैं कोई चीज paper पे लिख रहा हूँ ना paper is guiding me, that paper is controlling me या तो मैं paper में लिखूंगा नहीं कि मैं सुवा साथ बज़े उठूंगा जो मैंने paper में लिख दिया ना, मैं साथ बज़े उठूंगा तो मजाल है मैं ना उठूंगा अपना वो paper को control दे दो नहीं लगता सुवा में उठूंगा तो मत लिखना अगर लिख दिया ना, तो ऐसा समझना कि कोई मैंने, बच्वन में हम करते थे मम्मी कसम खाली, God promise का लिया तरह का डर से वो paper में जो लिख दिया उससे उठ जाना, और paper को एकदम सेन सेन बाते बोले, तो भया कल अपन 8 गंटे पढ़ेंगे ऐसा नहीं कि आज तुम 2 गंटे पढ़ेंगे और कल अचाना से तुम 2 गंटे पढ़ने लग जाओगे इस तरीके से नहीं होता है दोस्त, ठीक है और guys, just keep reading all I want to end this video is I always keep saying this, you can either have excuses or you can have results you cannot have both, ठीक है आप देखो आपको क्या चाहिए अगर result चाहिए, तो हर बाहना उसका solution है, और आपके खुट के पास solution, आप बस यह सोचो कोई और आकर क्या आपको बोल रहा है और पढ़ाही नहीं हो रही है क्या ग्यान दोगे उसको, भही ग्यान अपने आपको दोवर पढ़ना शुरू कर दो, पढ़ाही हो जाएगी लोग कर रहे हैं तुमको भी करना होगा ठीक है, बाट सिट गाईज, फॉर मोर सच कंटेंट यू विल हव तो सब्सक्राइब तो इस चैनल अगर आपको यह वीडियो से हिल्प हुआ हो ज़रूर लाइक बटन दबादेना अगले वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना भी सिए शिवान सिंगल, साइनिग ओफ